अब विधानसभा विधानसभा को अंग्रेजी में लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं। क्या कहते हैं? लेजिस्लेटिव असेंबली। विधानसभा के सदस्य को हिंदी में विधानसभा सदस्य कहते हैं तो अंग्रेजी में उसे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं, अर्थात एमएलए। एमएलए अर्थात मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। जैसे लोकसभा के सदस्य को हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं, एमपी। वहां पर संसद सदस्य कहलाता है, वो लोकसभा सदस्य नहीं। विधानसभा के सदस्य को एमएलए और निम्न सदन इसे कहा जाता है, जैसे कि लोकसभा निम्न सदन है। जैसे लोकसभा लोकप्रिय सदन माना जाता है, ऐसे ही विधानसभा भी लोकप्रिय माना जाता है। तो कुल मिलाकर लोकसभा और विधानसभा लगभग एक ही है, अंतर केवल यही, लोकसभा जहां केंद्र में है वहीं विधानसभा राज्यों में। कमोबेश वही स्थिति, वही शक्तियां, वही ढांचा, वही संरचना, वही संगठन। तीसरा है विधान परिषद। विधानमंडल की बात करते हैं तो जो एक तरीके से राज्य की, जो एक तरीके से केंद्र की राज्यसभा समान है, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल, और इसके सदस्य को कहते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। इसे उच्च सदन कहते हैं, जैसे कि राज्यसभा को कहते हैं। इसे द्वितीय सदन भी कहते हैं, जैसे कि राज्यसभा को कहते हैं। इसके सदस्यों का चुनाव भी अप्रत्यक्ष होता है, जैसे कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव भी अप्रत्यक्ष होता है। लेकिन एक अंतर है, जरूरी नहीं है कि हर राज्य के विधानमंडल में विधान परिषद हो, ये जरूरी नहीं है। वर्तमान में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर, यहाँ के विधानमंडल में दो सदन हैं, अर्थात यहाँ विधान परिषद भी है। तीस राज्यों में से मात्र इन राज्यों में विधान परिषद है, सात राज्यों में विधान परिषद, शेष राज्यों में केवल विधानसभा है।
एक सदन है, द्विसदन नहीं है। छत्तीसगढ़ की भी बात करें तो छत्तीसगढ़ में विधान परिषद नहीं है। छत्तीसगढ़ में भी एक सदनात्मक व्यवस्था है और जिसे विधानसभा कहते हैं। इसलिए यदि हम छत्तीसगढ़ के विधानमंडल की बात करें तो उसमें राज्यपाल हैं और विधानसभा है। बात स्पष्ट। राज्यों के लिए विधानसभा का जो, राज्यों के लिए विधान परिषद के जो गठन की बात है, वो एक ऐच्छिक निर्णय माना गया। राज्य की इच्छा पर छोड़ दिया गया। राज्य यदि इसे वजूद समझे महत्वपूर्ण समझे तो वह विधान परिषद का प्रस्ताव रख सकता है और विधान परिषद वहाँ के लिए निर्मित की जा सकती है। लेकिन फ़िलहाल मात्र सात राज्यों में विधान परिषद है। ऐच्छिक है ये। संविधान के अनुच्छेद 169 के अनुसार विधानसभा अपने उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों में से दो तिहाई लोग यदि विधान परिषद के पक्ष में प्रस्ताव पारित करते हैं और भारतीय संसद साधारण कानून बनाने की प्रक्रिया से कानून बनाकर किसी राज्य में विधान परिषद लागू कर सकती है। तो नियम क्या हुआ? विधान परिषद ऐच्छिक राज्य की इच्छा पर है और यदि इच्छा पर है तो वो कैसे अभिव्यक्ति होगी? विधानसभा के उपस्थित सदस्यों, मतदान करने वाले सदस्यों में दो तिहाई लोग प्रस्ताव के पक्ष में वोट दें। फिर ये मामला संसद में जाता है, केंद्र में, और फिर संसद उसे साधारण बहुमत से स्वीकार कर ले, साधारण बना, कानून बनाने की प्रक्रिया से कानून बना दे। इस प्रकार विधान परिषद स्थापित। विधान परिषद को भंग, विधान परिषद को समाप्त करने का भी तरीका यही है। विधान, यदि विधान परिषद किसी राज्य में है और उसे समाप्त करना है तो विधानसभा के दो तिहाई सदस्य ऐसा प्रस्ताव दें जो संसद में जाए, साधारण बहुमत से पारित होने पर विधान परिषद समाप्त। ये हो गया विधान परिषद के बारे में कुछ जानकारी। लेकिन हम अपना ध्यान अभी केंद्रित करेंगे विधानसभा पर। विधानसभा कैसे गठित होती है, ज़्यादा कठिन नहीं है, वैसे ही जैसे लोकसभा। प्रथम सदन या निम्न सदन जिसे कहते हैं या लोकप्रिय सदन जिसे कहते हैं, निश्चित रूप से यह विधान परिषद से ज़्यादा शक्तिशाली है, जैसे कि लोकसभा राज्यसभा से ज़्यादा शक्तिशाली है। यदि इसके गठन की बात करें तो इस तरह कुछ शीर्षक बनेगा। सबसे पहले सदस्य संख्या क्या होगी, अर्थात राज्य की विधानसभा के सदस्यों की संख्या चुनने का आधार क्या होगा? किस आधार पर सदस्यों की संख्या निर्धारित होगी? तो संविधान का अनुच्छेद 170 एक स्पष्ट है, उसके तहत अधिकतम संख्या 500 होगी और न्यूनतम 60 होगी। अर्थात भारत के जो 30 राज्य हैं, उसमें किसी भी राज्य में जहाँ विधानसभा है, सभी राज्यों में विधानसभा है, न्यूनतम संख्या 60, लेकिन कहीं पर भी 500 से ज़्यादा नहीं होगी। देखा जाए तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है, लेकिन अधिकतम कितनी हो सकती है? 500। चुनाव के लिए जो भौगोलिक आधार और जनसंख्या के आधार पर निर्वाचन क्षेत्र बनाए जाते हैं, जैसे पूरे देश में लोकसभा चुनाव के लिए पाँच निर्वाचन क्षेत्र, ऐसे ही राज्य में भी निर्वाचन क्षेत्र बनाए जाते हैं भौगोलिक और जनसंख्या के आधार पर। विधानसभा का प्रत्येक पचहत्तर हजार जनसंख्या का प्रतिनिधि एक सदस्य, जैसे लोकसभा में पहले 10 लाख पर एक, उसके बाद हर 20 लाख पर एक एक, तो यहाँ विधानसभा के लिए नियम है पचहत्तर हजार पर एक। रायपुर की विधानसभा, रायपुर शहर में कितनी विधानसभा सीटें हैं? चार। नियम है पहले पचहत्तर हजार पे एक। छत्तीसगढ़ विधानसभा की सदस्य संख्या नब्बे, तो छत्तीसगढ़ का यदि आप नक्शा देखें तो नब्बे निर्वाचन क्षेत्र दिखेंगे। इन नब्बे निर्वाचन क्षेत्रों में सैंतालीस सामान्य, चौंतीस अनुसूचित जनजाति और नौ अनुसूचित जाति, इसके अलावा दो एंग्लो इंडियन, कुल नब्बे संख्या। हर जनगणना के बाद विधानसभा की सदस्य संख्या को पुनर्निर्धारित किया जाता है। जो जनगणना हर दस वर्ष में होती है उसमें जनसंख्या बढ़ती है। बढ़ती जनसंख्या के मद्देनजर उस राज्य के सीटों की संख्या भी आनुपातिक दृष्टि से बढ़ाई दी जाती है, लेकिन अधिकतम कितनी होगी? 500, ये स्पष्ट है। संविधान का जो बयालीसवां संशोधन हुआ था, बयालीसवें संशोधन के अनुसार 2001 तक के लिए सदस्य संख्या निर्धारित की गई थी, जो अब 2026 तक बढ़ा दी गई है। तो अभी वर्तमान में कितनी सदस्य संख्या है, थोड़ा इस पर नज़र डालें। मैं विधानसभा के सदस्यों की बात कर रहा हूँ। बिहार में दो छत्तीसगढ़ में तो 90 है। बिहार की जनसंख्या और उसका भौगोलिक क्षेत्र वहाँ पे दो है। हरियाणा में 90 हैं, जैसा कि छत्तीसगढ़ में है। तमिलनाडु में दो विधानसभा सदस्य, हिमाचल प्रदेश में अड़सठ विधानसभा सदस्य। तो इस विधानसभा के सदस्यों की संख्या देखकर भी हम और आप अंदाज लगा सकते हैं कि भौगोलिक दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से कोई राज्य किसी अन्य राज्य की तुलना में कितना बड़ा या कितना छोटा है। कर्नाटक 224, महाराष्ट्र 288 और उत्तर प्रदेश, जिसका मैं पूर्व में ज़िक्र कर रहा था और आपको कह रहा था 400 से ज़्यादा है, तो इसकी यदि एग्जैक्ट संख्या 403 है, यानी छत्तीसगढ़ से चार गुना से भी ज़्यादा सीटों की संख्या केवल उत्तर प्रदेश की अकेले है। जैसे लोकसभा में अन्य राज्यों की तुलना में दुगुनी से भी ज़्यादा सीट लोकसभा में उत्तर प्रदेश को है, ऐसे ही विधानसभा के मामले में भी बहुत ज़्यादा। इसीलिए उत्तर प्रदेश जो है वो राजनीतिक दृष्टि से सभी दलों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर पूरे देश में सरगर्मी रहती है, उसके परिणामों को लेकर बहुत उत्साह रहता है, बहुत तनाव भी रहता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति पूरे देश की राजनीति को प्रभावित करती है। आप यही इस बात से समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश कितना महत्वपूर्ण है राजनीतिक दृष्टि से कि देश के अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से आए हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू, गुलजारी लाल नंदा, लाल बहादुर शास्त्री, श्रीमती इंदिरा गांधी, उत्तर और वर्तमान में श्री मोदी, यद्यपि वो गुजरात के हैं लेकिन उनका चुनावी क्षेत्र लोकसभा में वे किस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं? वाराणसी का। और वाराणसी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। तो आप देखेंगे सभी राज्यों के विधानसभाओं की के सीटों की संख्या, और जैसा मैंने बताया कि न्यूनतम संख्या होनी चाहिए साठ।
संघ शासित प्रदेशों की क्या स्थिति है? दिल्ली का जैसे मैंने बताया, संघ शासित होते हुए भी एक बहुत बड़ा अपवाद है, वह एक राज्य है जिसकी अपनी सरकार है, अपनी विधानसभा है। इस बात को आप अच्छी तरह समझ लें। और ये जो विशेष स्थिति है दिल्ली राज्य की, उसके कई कारण हैं, जिसमें से एक महत्वपूर्ण कारण है वह देश की राजधानी है, जहां पर केंद्र सरकार बैठती है। इसलिए और उसको जो राज्य का दर्जा दिया गया है उसके कारणों में अनेक कारण हैं। तो आप जान लें कि यहाँ की विधानसभा की 70 सीटें हैं और पौंडीचेरी भी एक अन्य राज्य है जिसकी अपनी सीटें हैं। अब आरक्षण की बात करें, जैसा लोकसभा राज्यसभा में आरक्षण है, ऐसे ही विधानसभा में भी आरक्षण है। राज्यों की विधानसभा के आरक्षण का आधार उस राज्य में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की संख्या तय कर के आधार पर होता। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या के अनुपात में सीटों का आरक्षण है। किसी विधानसभा के सामान्य निर्वाचन में एंग्लो इंडियन का भी आरक्षण है, जो कि यदि सामान्य में न मिला हो तो राज्यपाल के द्वारा उन्हें नामित किया जाता है। छत्तीसगढ़ के मामले में राज्यपाल इस समुदाय के सदस्य को विधानसभा का सदस्य मनोनीत करता है। जैसे लोकसभा में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए राष्ट्रपति दो को मनोनीत करता है, छत्तीसगढ़ की विधानसभा में भी मनोनयन का प्रावधान है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए, क्योंकि अपने स्वयं के बल पर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी अपना प्रतिनिधि विधानसभा में नहीं भेज सकता, इनका, इनकी संख्या बहुत नगण्य है। पर आपको जो समझना है यहाँ पर आरक्षण के मामले में वह यह कि हर राज्य की अपने अपने आरक्षित सीटों की संख्या है, जो उस राज्य के अनुसूचित जाति और जनजाति की जनसंख्या के अनुपात में दी गई है। अब हम आते हैं निर्वाचन पर। वही प्रक्रिया, बिल्कुल वही प्रक्रिया जो लोकसभा के निर्वाचन में है। वयस्क मताधिकार पहला, प्रत्यक्ष मतदान जनता द्वारा दूसरा, राज्य की निश्चित स्थानों के आधार पर निर्वाचन क्षेत्रों का निर्माण तीसरा, निर्वाचन क्षेत्रों के निर्माण में जनसंख्या का अनुपात समान हो यह सुनिश्चित किया जाता है, ये चौथा बिंदु। एक निर्वाचन क्षेत्र से एक ही सदस्य निर्वाचित, पांचवा बिंदु। फर्स्ट पास द पोस्ट प्रक्रिया जैसा कि लोकसभा में है, छठवां बिंदु।
उस क्षेत्र में निवास कर रहे सभी वर्गों और जातियों को मतदान करने का अधिकार, यह सातवां बिंदु। इस प्रकार लोकसभा की जो प्रक्रिया है, पूरी की पूरी यथावत राज्य में लागू होती है। मतदान की योग्यताओं की बात करें तो वही योग्यताएँ जो लोकसभा के लिए मतदान के लिए, अर्थात 18 वर्ष न्यूनतम आयु, मतदाता सूची में नाम होना आवश्यक, पागल, दिवालिया या विदेशी न हो और किसी तरह से अपराधी घोषित न किया गया हो। कोई अपराध न किया हो, ये उत्तर नहीं है। अपराधी घोषित ना किया गया हो, न्यायालय के द्वारा उसे अपराधी घोषित करके सजा दी गई हो, तभी वह वंचित होगा। केवल अपराध कर देने से नहीं, इन दोनों में अंतर समझने की कोशिश करिएगा। ये तो हो गई मतदाताओं की योग्यताएँ। अब सदस्यों की क्या योग्यता होती है? बिल्कुल वही जो लोकसभा के सदस्य की। लोकसभा सदस्य और राज्यसभा सदस्य, लोकसभा सदस्य और विधानसभा सदस्य। सदस्य होने की अर्हताएँ एक ही हैं। पहला, भारत का नागरिक, याद रखेंगे, ये कहना गलत होगा कि वह उस राज्य का नागरिक हो। भारत का नागरिक होना जरूरी है, राज्य की नागरिकता का पैमाना हमारे यहाँ है ही नहीं। हमारे यहाँ राज्य की नागरिकता जैसी बात ही नहीं है। दोहरी नागरिकता हमारे यहाँ नहीं होती, जैसा कि मैंने पूर्व में आपको संघवाद के बारे में समझाते हुए बताया था। देश का नागरिक होना अनिवार्य है। दूसरा, न्यूनतम आयु 25 वर्ष जैसा लोकसभा में है। तीसरा, किसी लाभ के पद पर सरकारी नौकरी में न हो। चौथा, पागल या दिवालिया घोषित न किया गया हो। पांचवा, वह संसद या राज्य के विधान मंडल द्वारा जो समय-समय पर कुछ शर्तें रखी जाती हैं उसे पूरा करता हो। बदलती स्थिति में यदि विधानमंडल कुछ योग्यताओं को बदले, परिवर्तन लाए, तो वो उस पर लागू होगा। और छठवां और अंतिम, वही जन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, उसके अनुसार मत उम्मीदवार किसी आतंकवादी गतिविधि में, तस्करी, जमाखोरी, खाद्य पदार्थ और दवाओं में मिलावट, महिलाओं के खिलाफ अपराध, ऐसी गतिविधियों में लिप्त ना पाया गया हो।
और लिप्त पाया जाने का अर्थात है कि अपराध साबित हुआ हो, ऐसी स्थिति में वह चुनाव नहीं लड़ सकता। ये जो बातें बाद में जोड़ी गई हैं, जिसका जिक्र मैंने लोकसभा के सदस्यता के दौरान भी किया था, उसके पीछे कारण यह है कि ये बड़े घिनौने, बहुत ही गंभीर अपराध माने जा रहे हैं। बहुत अत्यधिक गंभीर अपराधों की श्रेणी में यदि कोई उम्मीदवार आता है तो वो चुनाव से, चुनाव में खड़े होने से वंचित है। लोकसभा के कार्यकाल की तरह विधान, विधानसभा का कार्यकाल भी पाँच वर्ष का होता है। किसी भी राज्य की विधानसभा हो, केवल विधानसभा के सदस्यों की संख्या बदलती है। राज्य की जनसंख्या और भौगोलिक क्षेत्रफल के आधार पर, लेकिन बाकी सब वही है। यहाँ तक कि कार्यकाल भी लोकसभा जैसे विधानसभा के कार्य के सदस्यों का भी मात्र पाँच वर्ष का है। जैसे राष्ट्रपति भंग करने का अधिकार रखता है लोकसभा को, ऐसे ही राज्य में राज्यपाल वह अधिकार रखता है। आपातकाल स्थिति में संसद विधि द्वारा, जैसे संसद में है प्रक्रिया कि आपातकाल के दौरान एक वर्ष बढ़ाया जा सकता है, ऐसे ही विधानसभा के कार्यकाल को भी एक वर्ष बढ़ाया जा सकता है। लेकिन आपातकाल की घोषणा के समाप्त होने के छह माह से अधिक यह कार्यकाल नहीं बढ़ाया जा सकता, यानी अधिकतम छह माह आपातकाल की घोषणा समाप्त होने के छह। सातवां, कोरम एक बटा दस, सदस्य संख्या का एक बटा दस उपस्थित होना आवश्यक है। किसी भी कार्रवाई को चलाने के लिए, जारी रखने के लिए कोरम की जरूरत, जो एक बटा दस है। अधिवेशन वही वर्ष में तीन, न्यूनतम दो, छह माह से ज़्यादा का अंतर नहीं, पहले अधिवेशन और दूसरे अधिवेशन के बीच में। पदाधिकारी, लोकसभा में पदाधिकारी कौन है? अध्यक्ष। ऐसे यहाँ विधानसभा में भी अध्यक्ष, जिसे अंग्रेजी में स्पीकर कहते हैं। पदाधिकारी के मामले में विधानसभा में भी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर।
और ये दोनों सदस्य जैसे लोकसभा में लोकसभा सदस्य चुनते हैं, ऐसे ही राज्यसभा में राज्यसभा सदस्य चुनते हैं। जैसे लोकसभा में प्रो टेम स्पीकर का ज़िक्र मैंने किया था, ऐसे ही विधानसभा में भी प्रो टेम स्पीकर होता है। किंतु इस प्रकार की सूचना यदि हटाने संबंधी बात हो तो जैसे लोकसभा में चौदह दिन की पूर्व सूचना हो, ऐसे ही विधानसभा में भी चौदह दिन पूर्व सूचना, तत्संबंधी सूचना दे दी जानी चाहिए। आप देखेंगे विधानसभा और लोकसभा लगभग एक ही जैसे हैं। सदस्यों की संख्या को छोड़ दें तो बाकी सारे प्रावधान एक ही जैसे हैं। विधानसभा अध्यक्ष की कार्य और शक्तियाँ, वही जो लोकसभा अध्यक्ष की कार्य और शक्तियों के अंतर्गत हमने पढ़ा। सदन की कार्रवाई की अध्यक्षता करना पहला बिंदु, सदन में शांति व्यवस्था बनाए रखना दूसरा बिंदु, सदस्यों को प्रश्न पूछने और प्रस्ताव पेश करने की अनुमति देना तीसरा बिंदु, सदन के नियमों की व्याख्या करना चौथा बिंदु। नियमों की व्याख्या करने का अर्थ है बहुत बार सदन की व्यवस्था के संबंधी नियमों को लेकर सदस्यों द्वारा प्रश्न उठाए जाते हैं। नियमों की व्याख्या क्या है, नियमों के मायने क्या हैं। ऐसी स्थिति में अध्यक्ष द्वारा जो व्याख्या की गई, अध्यक्ष द्वारा जो अर्थ बताया गया वह अंतिम माना जाता है। पांचवा, किसी प्रश्न पर मतदान करवाना, परिणाम की घोषणा करना, वैसे ही जैसे लोकसभा में होता है। छठवां, ये निश्चित करना कि यह विधेयक धन विधेयक है कि नहीं। लोकसभा में जैसे स्पीकर तय करता है कि यह धन विधेयक है कि नहीं, और यदि धन विधेयक है तो वो क्या करता है, राष्ट्रपति के पास उसकी सहमति के लिए, पूर्वानुमति के लिए भेजता है। और यदि धन विधेयक नहीं है तो क्या होता है, लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी भी सदन में उस प्रस्ताव को पहले भेजा जा सकता है। विधानसभा में भी यही स्थिति है। यदि धन विधेयक है तो राज्यपाल की अनुमति। सदन में इसका जो अगला जो कर्तव्य है, गंभीर अव्यवस्था और अशांति की स्थिति में कार्रवाई को स्थगित करना, निलंबित करना, मार्शलों की मदद से उपद्रवी या ऐसे सदस्य जो उचित व्यवहार नहीं कर रहे हैं, उन्हें सभा के बाहर, सदन के बाहर भेज देना, ये उसकी कार्यशक्ति में आते हैं। अध्यक्ष जब उपस्थित ना हो तो उपाध्यक्ष उसके कार्यों को संभालता है, वैसे ही जैसे कि लोकसभा में।